Hello friends, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे Tanisha Ki Rasoi में पत्ता गोभी का बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट से snacks, जिनको बनाना भी बहुत आसान है और ये बहुत ही कम सामान में बनकर भी तैयार हो जाएंगे। आपके पास जो भी सामान हो आप उसी सामान से इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करेंगे आज की वीडियो। तो सबसे पहले लेंगे पत्ता गोभी। पत्ता गोभी को हमने अच्छे से धो लिया है। अब इसे करना है हमें कद्दूकस। तो उसके लिए लेंगे कद्दूकस लेंगे और पत्ता गोभी को हमने दो भागों में काट लिया है। इससे हमारी पत्ता गोभी अच्छे से कद्दूकस हो जाएगी। तो आप इस तरीके से पत्ता गोभी को कद्दूकस कर लें। ये देखिए हमारी पत्ता गोभी अच्छे से कद्दूकस हो गई है। पत्ता गोभी का हमें जो एक्स्ट्रा पानी होता है वो निकालना है। तो उसके लिए आप इसको हल्के हाथ से निचोड़ लें। हम इसके अंदर जो मैदा और अरारोट डालेंगे वो बहुत ही कम डालने पड़ेंगे और snacks भी हमारे बहुत ही टेस्टी बनके तैयार होंगे। तो आप इस तरीके से निकाल लें इसका पानी। ये देखिए कितना सारा पानी निकल रहा है पत्ता गोभी के अंदर से। ऐसे ही हम सारी पत्ता गोभी अपनी निचोड़ लेंगे हाथों की सहायता से। पत्ता गोभी का सारा पानी हमने निकाल लिया है, इनको रखेंगे साइड में। अब लेना है हमने चार पांच लिए हैं हमने ब्रेड लिए हैं, पाँच छः लिए हरी मिर्च, आठ दस लिए लहसुन की कलियाँ। इन दोनों चीज़ को पीस लेंगे। ये जो ब्रेड है इनको क्रश कर लेंगे। उसके लिए लेंगे मिक्सर का जार। ये जो ब्रेड लिए हैं हमने अपने, इसके अंदर डाल के इनका एक पाउडर बना लेंगे, इनको क्रश कर लेंगे। ये देखिए ब्रेड को हमने क्रश कर लिया है, इतना ही बारीक करना था हमें। और एक प्याज ली थी, उसको भी बारीक से काट लिया है और इसका भी पेस्ट बना लिया है। आप चाहें तो हरी मिर्च को काट कर भी डाल सकते हैं, पर हम यहाँ पर पीस के डाल रहे हैं। अब लेंगे पत्ता गोभी, इसके अंदर डालेंगे प्याज बारीक कटी हुई और ये पेस्ट भी डाल देंगे जो हमने पीस के रखा हुआ है। अब डालने हैं हमें सूखे मसाले। एक चम्मच डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच डालेंगे चाट मसाला, एक चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, आधी चम्मच नमक डालेंगे और मसाले अपने टेस्ट के अनुसार आप ले सकते हैं। अब लेंगे हम दो चम्मच लिया है हमने अरारोट और दो चम्मच लिए हैं मैदा। इन दोनों चीज़ को भी इसके अंदर ऐड कर लेंगे। मैदा को आप थोड़ा डालें, अगर आपको अपना बैटर पतला लग रहा हो तो आप इसके अंदर और मैदा ऐड कर सकते हैं। इन सब चीज़ों को अच्छे से करना है हमें मिक्स। ये देखिए हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये बाकी की मैदा भी इसके अंदर ऐड कर लेंगे। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके अंदर।
snacks बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए लेंगे हाथों पे लगाने के लिए सबसे पहले लेना है हमें कुकिंग ऑयल लेंगे, हाथों पे लगाएंगे दोनों हाथों पर और इसकी बनानी है हमें छोटी छोटी बॉल।
तो इस तरीके से छोटी छोटी बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से बनाना है हमें और ऐसे ही हम सारी बॉल बनाकर तैयार कर लेंगे अपनी। थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे हाथों पर और बाकी की भी ऐसे ही बनाकर तैयार कर लेंगे।
पत्ता गोभी की हमारी बॉल बनके तैयार हो गई हैं। इनको करना है हमें फ्राई। तो ये जो हमने ब्रेड क्रश करके रखे हुए थे ये भी ले लेंगे और फिर लेना है हमें कढ़ाई में ऑयल डालेंगे, उसको करना है हमें गरम। ऑयल हमारा हो गया है गरम। अब एक बॉल उठाएंगे, ये जो हमने ब्रेड क्रश करके रखा हुआ है अपना, अच्छे से करना है हमें डिप, चारों तरफ लगा लेंगे इसको। जितने अच्छे से आप इसके अंदर डिप करेंगे ब्रेड क्रश करे हुए पाउडर में, उतने ही अच्छे हमारे बॉल बन के तैयार होंगी। अब एक एक करके आप इसको फ्राई करने के लिए डालते रहें, इस तरह से डिप करते रहें और फ्राई करने के लिए डालते रहें। ये देखिए हमारे अच्छे से फ्राई हो रहे हैं ये। और फ्राई करते टाइम आपको इस बात का ध्यान रखना है, एक तरफ से सिकने के बाद ही आप इनको पलटें। अगर आप तुरंत ही पलट देंगे तो ये हमारे जो बॉल बन रही हैं अच्छे से नहीं बनेंगी। और ये देखिए अच्छे से हो रही हैं फ्राई। ये जो हमारी पत्ता गोभी की बॉल्स बन रही हैं, इनको हमें हल्का गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है।
फ्राई हो गई हैं, इनके अंदर गोल्डन कलर आ गया है, इनको हम निकाल लेंगे और साइड में रख देंगे। और जो बाकी की जो हमारी बॉल हैं उनको भी इसी तरह से डिप करना है और फ्राई कर लेना है। एक एक करके डालते रहें और फ्राई कर लें आप।
तो यहाँ पर हमारे सारे snacks बनके तैयार हो गए हैं, सारी बॉल बनके तैयार हो गई हैं। आइए इन्हें सर्व कर लेते हैं, इनको भी निकाल लेंगे हम। तो फ्रेंड्स पत्ता गोभी के ball snacks बनके तैयार हो गए हैं। ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में। ये बाहर से बिल्कुल करारे और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट बनके तैयार हुए हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।
तो फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है और फ्री भी है, तो आप कर सकते हैं।